कल ग्री मंत्रे अमिच शाह ने एक बार फिर से संसत के अंदर CAA का जिक्र किया यानि कि सिटिजन्शिप अमैंडमेंट अक्ट 2019 नागरिक्ता संशोदन अदिनियम का जिक्र जो है ग्री मंत्रे अमिच शाह की तरफ से किया गया जिसमें उन्होंने साफ तॉट पर और क्लियर क कर दी जाएगे कि लोकसमा चुनाव जो है वो कब होंगे लेकिन अब आप इन सब के बीच में समझें कि ग्री मंत्रे अमिच शाह ने जो है अपने जो उनके मुस्लिम भाई हैं उनसे इस बात की अपील की कि मैं अपने मुस्लिम भाईों से इस बात की अपील करता हूं कि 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 बहकावे में में अए उन्होंने ये भी का कि मुसलिम भायों को बहकावे ऐसे अ까या-जा-लाएं उनको समझ नहीं आ रहे हैं अब दर्शकों के लिए समझना बहुत ज़र्शार जरूरी है कि 688 क्या है और हिंदू, जैन, सिक, पार्सी, इसाई शामिल हैं इन छे धर्मों के लोग जो हैं अगर इन तीन देशों से आए हैं दिसंबर 2014 से पहले तो इन्हें भारत की नागरिकता दी जाएगी बहुत असान शब्दों में हम आपको समझाने के कोशिश करें ये छे धर्म हैं जो अगर द और इनको नागरिकता दी जानी बहुत जादा जरूरी है अगर इनको नागरिकता नहीं दी जाएगी तो इनके ओपर लगातार अत्याचार होते रहेंगे और इसलिए बहुत जादा जरूरी है कि इन्हें जो है अब वक्त आ चुका है कि अब इन्हें CAA के तहत नागरिकता दे दी जाए लेकिन इंस अब के बीच में भाव ही समझ एक मुस्ल्म कम्मुशन कर रहे हैं मुसल्म कम्मुशन को में यह को उन देशों में जो रप्त संक्यक है ऑन पाकिस्तान हो गया बांगला देश हो गया या फिर अफ़ Deshalb वहां पर मेजॉरिटी में मुस्लिम जादा है और अगर माइनॉरिटी में देखा जाए तो जाहिर सी बात है अर्पसंक्यक में जो है हिंदू, पार्सी, सिक, इसाई जो है और बौध के लोग आते हैं और यही सरकार ने क्लियर कट इस बात को समझाने की कोशिश की है किसी एक जो अल्पसंक्यक है हम उनको नागरिटा देने की कोशिश कर रहे है हम उनको एक पहचान देने की कोशिश कर रहे है ताकि आज तक जो उनके उपर अत्याचार होते आए हैं क्योंकि वह माइनॉरिटीज है तो वो उनके उपर अत्याचार जो है अब ना हो और इसी के लिए सरकार प्रतिबद है पूरी तरीके से और इस बात का एलान किया जा चुका है कि लोकसभा चुनाव से ठीक पहले CAA लागू कर दिया जाएगा और इसलिए इस वीडियो के जरी आपको ये समझाने की कोशिश की गई है कि CAA क्या है आप इस वीडियो को जादर स्यादर शेयर कर ताकि लोग ये बात समझ रख सके कि CAA को लेकर जब सरकार प्रतिबद है तो आखिर उसका मतलब क्या है